मैट्स तो देखो अब हम स्टार्ट करेंगे कोशन नमर ट्वेल वन अपोन रूट 7 माइनस 6X माइनस X स्क्वेर मैंने तुम्हें बताया था इसमें क्या करना होता है हमें नीचे की तरफ क्या बनाना होता है पर्फेक्ट स्क्वेर कौन से कोशन है पर्फेक्ट स्क्वेर केटेगरी पर्फेक्ट स्क्वेर केटेगरी वाले कोशन है इसमें हमें पर्फेक्ट स्क्वेर बनाना पड़ता है तो एक काम करते हैं ये जो अंदर वाला हिस्साया ना इसको take कर लेते हैं, बाद में इसके अंदर put कर देंगे, take कर लो, 7-6x-x², मैंने ये take कर लिया, मैं इसका क्या बनाने वाला हूँ, perfect square, मैं इसका क्या बनाने वाला हूँ, perfect square बनाने वाला हूँ, हमारे पास ये जो आइटम थी ना, 7-6x-x², मैंने अंदर वाली आइटम को अलग से लिख लिया, नीचे लिख लिया, take करके, 7-6x-x² करके लिख लिया, अब मैं पहले अलग से बना लूँगा, perfect square, और बाद में इस करूँ, मैं अलग से perfect square बनाऊंगा, और फिर बाद में इसके अंदर लाकर put कर दूँगा, ऐसे करने से असानी रहती है, ठीक है, देखो, perfect square बनाने से पहले तुम्हें एक बात हमेशा पता होनी चाहिए, कि x² का coefficient क्या होना चाहिए, 1, x² का coefficient क्या होना चाहिए, 1, और ध्या मैं इन दोरों मैं से minus common ले रहा हूँ, बोट पे देखते रहा न, मैंने minus common लिया, बताओ 6x क्या हो जाएगा, प्लस का, minus x² भी क्या हो जाएगा, प्लस का, देखो, minus x² भी प्लस का हो गया, और minus 6x भी प्लस का हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं है न, इस वाले step में, यह जो म अलग से लिख लिए बहुत ही बढ़ी है कमाल का काम कर दिया मैं आज फिर मैंने इन दोनों में से क्या कोमल ले लिया माइनस जैसी मैंने माइनस कोमल लिया माइनस का x स्क्वायर तो बन गया प्लस का और माइनस का 6x क्या बन गया प्लस का 6x माइनस कोमल इसलिए लिया है क्यो स्कुराइंगे तो मैं मालू में संग कम्पलीटिंग इस स्कुराइर बनाने की क्या या। स्कुराइर मुझे देखकर ऒताow। मैं यहां पर लिखर ओधर इस पेस कम है। इंप्लाइस बेट का साइन लगाके, देखो, x का कोफिशेंट क्या दिखाई दे रहा है? 6, 6, बताओ 6 का आधा कितना होता है? 6 का हाफ, 6 का हाफ होता है? 3, तुम्हें 3 का स्क्वायर एड करना है और 3 का स्क्वायर लेस करना है ध्यान से सुनो मेरी बात को, तुम्हें 3 का square क्या करना है, add करना है, और 3 का square क्या करना है, less, x का coefficient है 6, और 6 का half होता है 3, तुम्हें 3 का square add करना पड़ेगा, और 3 का square less करना पड़ेगा, तो देखो, x square plus 6x, तुमने 3 का square add करा, बोट पे देखो, तुमने 3 का square तो add कर दिया, clear, और तुमने 3 का स्क्वाइर क्या कर दिया, माइनस कर दिया, कोई फरक पढ़ा? बताओ 3 का स्क्वाइर एड करा और 3 का स्क्वाइर लस करा, कोई दिख्कत नहीं है, हम किस की तयारी में? हम perfect स्क्वाइर बनाने की तयारी में. X का coefficient था 6, 6 का आदा होता है 3 तुमने 3 का square add करा और 3 का square less करा ये काम हम करते हैं perfect square को बनाने के लिए जो तुम्हे 10th class में सीखने को मिलाता अगर तुमने ध्यान से पढ़ा होगा तो तुम्हें पता होगा और नहीं पढ़ा होगा देखो इस वाले X को उठाओ और इस वाले 3 को उठाओ देखो इस वाले X को उठाओ और इस वाले 3 को उठाओ और formula बना दो X प्लस 3 का whole square मैं फिर से repeat कर देता हूँ तुम्हें क्या करना होता है तुम्हें X को उठाना होता है यहां से 3 को उठाना होता है और दोनों को उठा करकी क्या बनाने होता है whole square का formula मुझे बताओ तुमने वहां से x को उठा है यहां से 3 को उठा है तुम्हें मालूम है न बीच में 6x का क्या हुआ मैंने बता दिया था बीच में 6x वाली ट्रम क्या हो जाती है गायव मुद्दे की बात यह है देखो वट पे 6x के साथ अगर प्लस होगा तो formula बनेगा प्लस का और अगर 6x के साथ minus होगा तो formula बनेगा minus का बीच के 6x की जरूरत कितनी है बीच में जो 6x है उसकी जरूरत सिर्फ इतनी है कि अगर वो plus है तो formula बनाना है plus का whole square और अगर वो minus है तो formula बनाना है minus का whole square तो मुझे बताओ तुमने x और 3 का इस्तमाल करके formula बना दिया बताओ 3 का square बचा हुआ है न भी अभी ये वाला 3 का square बचा हुआ है बचा हुआ है तो solve कर दो बताओ 3 का square कितना होता है 9 खोल लिया कोई दिक्कत तो नहीं है मैं फिर से repeat कर देता हूँ देखो तुमने यहां से x का इस्तमाल करा वहां से 3 का इस्तमाल करा और दोनों का whole square बना दिया plus वाला और ये जो minus का 3 square था तुमने खोल लिया 9 हो गया अब तो मैं मालू में क्या करूँगा अब मैं minus की भी multiply अंदर दूँगा देखो 7 बताओ minus की multiply इस से करी तो ये भी minus का हो गया हाँ ना x plus 3 square अब इदर देखो देखो इदर what पे minus minus क्या हो गए plus मैं फिर से repeat कर देता हूँ minus की multiply इस bracket के साथ करी bracket भी minus का हो गया minus की multiply इस minus के साथ करी minus minus क्या हो गया plus तो plus का 9 अब अगले step में देखो 7 और 9 एड़ हो सकते ही ना बताओ 7 और 9 को एड़ करने के बाद 16 बनता है 16 minus x plus 3 का whole square 16 minus x plus 3 का whole square तुम लोग के लिए मैं proper formula बनाने के लिए 16 को भी 4 के हिसाफ से लिख दूँ तुम मैं मालूम है ना तुम लोग के लिए formula बनाने के लिए 16 को भी क्या लिख सकता हूँ मैं 16 को लिख सकता हूँ 4 का square minus x plus 3 का square बन गए ना perfect square हमने perfect square बना लिए अब हम अपने बापिस question में आ जाएंगे मतलब उस root वाली form में आ जाएंगे पहले तुम यहां तक note कर सकते हो अगर साथ साथ कर रहे हो तो और भी अच्छी बात है और अगर नहीं कर रहे हो तो वीडियो post करके कर लो या जैसे मर्जी देख रहे हो कोई दिक्कत नहीं तो हमने क्या बनाया देखो हमने इस चीज को किस में बदल दिया 4 square minus x plus 3 square में है ना अब मैं यह वाला part रप कर रहा हूँ मुझे बताओ तुमने convert करके यहां तक पोज़ गए ते ना देखो तुम convert करके कहां तक पोज़ गए यहां तक और इस चीज को तुमने बदल आए तो देखो अगले step में क्या होगा we have करके लिखना तुम नीचे से तुम इसके बाद क्या करोगे we have तुम इसके बाद क्या लिखना we have करके बताओ देखो what पे one root मुझे बताओ देखो तुमने इसको किसमे बदल लिया तुमने इसको इसमे बदल लिया arrow दिखाई दे रहा है न तुमने इस चीज को किसमे बदल दिया इस चीज में फर्किये है उसमें formula नहीं लग सकता था इसमें हमारा integration का formula लग जाएगा पहले लिख लो 4 का square minus x plus 3 का square अब लगा दो integration का sign और लिख दो dx अब मैं इस question को और भी जादा simple बनाऊँगा इतना simple बना दूँगा इतना simple बना दूँगा इतना simple बना दूँगा बस और कितना simple करोगे ठीक है तो देखो अब इस question के अंदर मैं क्या करने वाला हूँ ये जो x plus 3 दिख रहा है न ये जो x plus 3 दिख रहा है ये मुझे दिक्कत कर रहा है मुझे पसंद नहीं आ रहा ठीक है अब देखो मैं इसको कैसे भगाऊँगा यहां से मुझे बताओ x plus 3 अच्छा लग रहा है या सिर्फ x अच्छा लगता सिर्फ x अच्छा लगता न मुझे बताओ अगर इसकी जगे सिर्फ ये होता standard है न यही तो formula सिखायते मैं न लेकिन ऐसा नहीं है कोई बात नहीं हम ऐसा कर लेंगे ऐसे तो मत करना कैसे करना है वो मैं बताता हूँ देखो तुम अंदर x plus 3 को और असान बनाने के लिए x plus 3 को क्या मानोगे बई बच्पन से क्या मानते आ रहे हैं t बच्पन का मतलब ये नहीं कि बच्पन से बच्पन का मतलब है starting से chapter 7 की starting से क्या मानते आ रहे हैं t अब तो मैं मालूम है x का derivative होता है d x 3 का तो 0 हो जाता है और t का क्या होता है dt अब बापिस question में आ जाओ देखो word पे word पे focus करना dx dx के जगे क्या आगी है d t उपर तो आगी है d t अब upon में देखो upon में है 4 का square minus मुझे बताओ इसको तुमने क्या माना है इसको t माना है न upon में है t का square अब मैं तुम लोगों को integration का formula नहीं लगवाँगा मैं तुम्हें ये बता देता हूँ कि कौन सा formula लगेगा ताकि तुम अपने उसमें ढूंड सको और घर पे तसलिसे बैठ कर लगा सको और अगर अभी मन कर रहा है लगाने का तो अभी वीडियो पोस्ट करके लगा ले न पहले मैं तुम्हें formula बता देता हूँ कौन सा है तुम्हें मालूम है न constant की जगे क्या है constant की जगे हमारे formula में क्या होता है A यह वाला formula ढूंड लो X की जगे लेकिन क्या लगाना है T AND में न T की value जरूर पुट कर देना बताओ T की value क्या है देखो यह रहा T की value क्या है X प्लस 3 है AND में T की value डालना मदभूलना और A की जगे क्या डालना पड़ेगा 4 और X की जगे क्या डालना पड़ेगा T AND में T की value डाल देना फिर समझ जाओगे न कैसे करना है इसको या तो 2-3 line छोड़कर घर पे कर लो या फिर वीडियो पोस्ट करके अभी कर सकते हो वो तुमारे उपपर है ठीक है मैं तो यह कहूँगा कि 2-3 line छोड़ दो अगर AND में टाइम बचेगा तो इने कर लेना नहीं बचेगा तो घर पे कर लेना अब यह हो जाएगा तो देखो 13 कोशन देखते हैं कोशन नमर 13 के अंदर भी हम वही काम करेंगे क्या बनाएंगे परफेक्ट स्क्वाइर कोशन नमर 13 में भी हम परफेक्ट स्क्वाइर बनाने की कोशिश करेंगे चलो स्टार्ट करते है यह है हमारे पास 1 रूट के अंदर क्या लिखावा है x-1 x-2 मुझे बताओ यह परफेक्ट स्क्वाइर तो कहीं से भी नहीं है यह परफेक्ट स्क्वाइर नहीं दे रखें कोई बात नहीं हम तो किसी का भी परफेक्ट स्क्वाइर बना सकते हैं इतने माहिर हम मैट्स में है कि नहीं सब्सक्राइर अभी बनाएंगे दो मिनिट में इसमय क्या हर किसी का बना देंगे तो मारा परफेक्ट स्कॉयर बना देंगे ज्यादा करोगे तो तो बनाते हैं फिर ढरते हैं कि हम पिर फेक्ट wise बनाएंगे निहीं सब्छ बदाना कि अनदर खाठ रिन देख पाएगा पानौना तो फिर वह करेंगा जिसनका बनाना खुघ बता बनाना होता है बता किसका बना बनाना है, एक्स माइनस वन, एक्स माइनस टू का बनाना है, पहले तो इसको सिंपल फॉर्म में बना लो, सिंपल फॉर्म मतलब, मल्टिप्लाई दे दो, जब तक मल्टिप्लाई नहीं होगा, तब तक कैसे बना दूँगा, कर दो मल्टिप्लाई, देखो, एक्स की एक्स से क माइनस माइनस प्लस टू ठीक है यह हो गिया अब अगे देखो और बनाने के बनारे की बात नहीं हो मुर्ख बनाना मेरा काम है, मुर्ख बनना तुम्हारा काम है, खेर मुर्ख मत बनो, उल्लो नी बनना, चलो, perfect square बनाते हैं, मैं strap याद दिला देता हूँ, x के coefficient का half, मुझे बताओ, x का coefficient क्या दिखाई दे रहा है, 3 न, तुम्हें sine से कोई मतलब नहीं होता, चाहें minus लगावा तो मैं उससे कोई मतलब नहीं है, बस मुझे coefficient बताओ, x का coefficient क्या दिखाई दे रहा है, 3, देखो, मैंने बोला 3 का आधा, बताओ 3 का आधा करने का मतलब 2 से divide हाना, आधा करने के लिए point में मत करना, कटता है तो काड़ दो, नहीं कट रहा है, तो कोई बात नहीं, जैसे कि प स्क्वाइर, समझ गए ना, मतलब की 3 upon में 2 का स्क्वाइर एड करना है, 3 upon में 2 का स्क्वाइर लेस करना है, 3 upon में 2 का स्क्वाइर एड करना है, और 3 upon में 2 का स्क्वाइर लेस करना है, किसमें करना है, इसमें करना है, और किसमें करना है, ठीक है, इस चीज को मैं हटा देता ह और वहां पर निलुखła इधर लिखूँगा है इअधर इसक्षे समय बैद एक स्क्वेयर स्क्वेयर माइन स्लिक्तों मैंने बताया था पलब HU कर ओ we yüz एक सचाल स्क्व लिखियर करो देखो इर यह पाल आप टू का स्क्वेयर का एड़ करा अधि 3 by 2 का स्क्वाइर क्या कर दिया बोलो नहीं बोलोगे देखता रहता हूं मेरी नजर रहती है हरसा में तुम पर तो इसलिए तुम्हें एक्टिविटी करनी पड़िएगी तो 3 by 2 का स्क्वाइर एड करा और 3 by 2 का स्क्वाइर लेस करा उसको तो बाद में देखींगे पहले इधर देखते हैं मैंने तुम्हें बताया है यहां से x उठाओ यहां से 3 by 2 उठाओ हरा देखो x के इधर वाली चीज और x के आगे वाली चीज दोनों को उठाकर whole square बनाना है लेकिन मुझे बताओ plus का whole square बनाओ या minus का whole square बनाओ वो तुम्हें बताएगा बीच वाला बताओ बीच वाले में क्या साइन है minus देखो यहां से x उठाओ वहां से 3 by 2 उठाओ बीच में से minus उठाओ सीधी सीधी वाले देखो पहले उठाना है x बीच में से उठाना है sin वहां से उठाना है 3 by 2 और पूरे का बनादेना है whole square पूरे का क्या बनादेना है whole square अब उधर देखो अब खोल लो उधर बताओ 3 by 2 का square पहले नहीं खोलाता ना अब खोलूंगा दरताओं कि हमें खोलने से देखो 3 का square 9 2 का square 4 उधर बचा plus 2 3 by 2 का मतलब 9 अपोन में 4 और वहां से बचा plus 2 तो मैं मालू मैं इधर पहले में solve करूंगा फिर आगे बढ़ूंगा तो देखो मैं इतने पार्ट को हटा रहूं क्योंकि मुझे क्या चाहिए इस पेस चाहिए और क्या चाहिए समों से थोड़ीना चाहिए ठीक है तो देखो x-3 by 2 का to whole square बना दी है अब तुम्हें मालू में इधर क्या लेना पड़ेगा भई इधर क्या लेना पड़ेगा क्य माइनस के 9 by 4 मैं इधर लेकर दिखा रहा हूं तुम सोच रहोंगे मैं उधर लेकर दिखा रहा हूं इधर नहीं ले सकते बिल्कुल तुम लोग यहां पर भी LCM ले सकते हैं यहां पर 2-3 step चले जाएंगे खामे का हम रफ में कर लेते हैं LCM है कोई बहुत बड़ी बात तो ह है नहीं बताओ LCM लेना के बहुत बड़ी बात है 2-3 साल लगते है LCM लेने में नहीं आज कल तो 2-3 साल में दुनिया बदल जाती है LCM के चीज़े ठीक है तो मैंनो दर रफ में लिख लिए ताकि मैं तुम्हें रफ में दिखा दूँ बताओ तुम सोचने होंगे मैंने प्लेस वाला पहले लिख लिया और माइनस वाला बाद में लिख लिया बताओ जर्नली अगर हम प्लेस वाला पहले लिख लेते हैं तो अच्छा लगता है दिल को सुकून मिलता है मिलने तो थोड़ा सा सुकून क्या जा रहा तुम्हारा देखो problem ना हो तो मैं सीधा minus 1 by 4 लिख दूँ तुम लोग को कोई दिक्कत ना हो मैं अगले step में सीधा minus 1 by 4 लिख दूँ उपपर देखो तो अगले step में यह आएगा यह तो आगी है x minus 3 by 2 का square हा ना और बताओ यहां से यह क्या आया है minus का 1 upon 4 समझ में आवे ही ना बात तुम सोच रहे होंगे देखो मैंने इन इन दोनों की जगे क्या लिख दिया इन दोनों की जगे क्या लिख दिया minus का 1 by 4 कैसे ऐसे इस चीज को अगर तुम side में उतानना चाहो न रफ में तो उतान लो ताकि तुम लोग को revision करते समय ध्यान रहे कि यह आया कैसे वैसे याद आ जाएगा LCM ही तो लिया है कोई बहुत बड़ी चीज तो करी नहीं है अब तुम्हें मालुमें मैंने तुम्हें बोला है whole square बना लिया करो हाथो हाथ बताओ इधर तो whole square बनावा है न एक्स माइनस 3 by 2 का whole square यहाँ पर बना हुआ है उधर भी बना लो बताओ कि अब 1 by 4 का square बना नहीं सकते देखो कैसे बनेगा 1 by 4 किसका होता है 1 by 2 का square कैसे बताओ 4 किसका square होता है 2 का और वन किसका होता है 1 तो सबका होता है 1 का तुम square करना चाते हो square कर दो 1 का cube करना चाते होCuke कर दो 1 की power 4 करना चाते हो कर दो 1 तो बन नहीं वही है बन का क्या है कि कुछ भी कर सकते हो तो मशन के साथ अब बापस कोश्ण में आएंगे फिर से वह लिखना है भी हैप करके मुझे बताओ है करने के बाद नीचे मैइने इसको बदला़ाई ना देखो उठ पे मैंने इस चीज को किस में बदल दिया किस में बदल दिया ये दिख रहा है ना नीचे तो देखो पहले तो दिल खोल कर एक बड़ा सा रूट बनाओ कंजूसी नहीं चलेगी रूट बनाने में यहां से तो आएगा x minus 3 by 2 का square, वहां से आगिया minus 1 by 2 का square, अब तुम्हारा formula तैयार है, अब तुम्हें मालूम है, मैं तुम्हें आजकल क्या सिखा रहा हूँ, formula को और भी जादा आसान करना, हाला कि मैंने standard form बना ली न, बताओ, इस form में तो लिखवा रखे हैं, मैंने integration के form लें, लेकिन मैं इसको अभी और आसान बनाओंगा, और किसकी help से, टी की help से, कैसे बनाओंगा भी पिछले question में बताया था मैंने, इस x वाली चीज़ को क्या मान लिया करो, टी, देखो, पहले तो integration का sign लगा लो, और dx लगा लो, अब तो मैं मालूम है, मैं x-3 by 2 को, देखो, अंदर, x-3 by 2 को क्या मान रहा हूँ, t, x का derivative होगी है, dx, minus 3 by 2 का होगी है, 0, और t का क्या होगी है, dt, अब देखो, ये question और भी असान दिखेगा, यहाँ पे कर रहा हूँ मैं, देखो, बोट ये step उतार लेना, उसके बाद ये उतारना है, और उसके बाद ये उतारना है, ठीके, देखो, 1 upon में, इसकी जगे तुमने क्या माना है, t, तो ये तो होगी है, t का square, और 1 by 2 तो 1 by 2 ही है, 1 by 2 का square, और बताओ, dx की जगे क्या आएगा, dx की जगे आएगा, dt, क्योंकि dx किसके बरावर हो चुका है, dt के, अब तो मैं मालूम है, मैं तुम्हे याद दिला देता हूँ, अच्छा देखो, root चल ला था, मेरे ध्यान नहीं रहा, root लगाने का, ये लो, कोई बात नहीं, root लगा दिये मैंने, देखो, इस चीज का ध्यान रखना, root चल रहा है, तो उसे चलान दो, बच्चे अक्सर गलती कर देते हैं, कोशन पेपर में, ध्यान से देख लो, पहले, जब पेपर में आएगा, कि उसमें root है या नहीं है, क्योंकि तुम्हें मालूम है, root वाले formula और बिना root वाले formula दोनों ही है, और formula गलत, integration गलत, integration गलत, कोशन ही गलत, इसमें मैं तुम् formula लगेगा, तुम्हें मालूम है न, P के हिसाफ से formula लगाना, end में क्या value put कर देना, T की जगे, end में value put कर देना, T की जगे, x-3 by 2, end में तुम्हें T की जगे, क्या value put करनी है, x-3 by 2, जैसे तुम put कर दोगे, तुरंत put करने के बाद उसको छोड़ देना, वहीं पर, और A की ज जगे क्या value है, 1 by 2, और x की जगे क्या value है, P, खेर मैंने तुम्हें सिखाई दिया है formula लगाना, formula लगाना तुम्हें आना भी चाहिए,